नमस्कार दोस्तों, आप सभी को हमारी YouTube channel पर स्वागत है। आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। भगवान को प्रार्थना करता हूं आपके और आपकी परिवार को हमेशा खुश रखे। दोस्तों, आप अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी सब्सक्राइब कीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हिंदू धर्म में सप्ताह का हर दिन किसी न किसी भगवान को समर्पित होता है। मंगलवार का दिन हनुमान जी को समर्पित है। मंगलवार के दिन व्रत रखकर हनुमान जी की पूजा करने से हनुमान जी की कृपा से जातक के सभी संकट टल जाते हैं। इसीलिए हनुमान जी को संकटमोचन भी कहा जाता है। धार्मिक मान्यता है कि मंगलवार के दिन विधि विधान से भगवान हनुमान की पूजा करने से काम में आ रही हर तरह की बाधा दूर होती है। साथ ही भक्तों को रोग दोष, भूत पिशाच और भय से मुक्ति मिल जाती है। अगर आपकी कुंडली में मंगल कमजोर है या फिर मंगल दोष है तो इसे दूर करने के लिए mangalvar ke upay बहुत लाभकारी माने जाते हैं। मंगलवार के दिन हनुमान जी से जुड़े कुछ उपाय करने से भक्तों को सभी प्रकार के कष्टों से मुक्ति मिलती है। मंगलवार के दिन करें ये उपाय। मंगलवार के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान ध्यान करें। इसके बाद पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाएं और पूर्व दिशा में मुंह करके तुलसी की माला से श्री राम नाम का कम से कम ग्यारह बार जाप करें। हर मंगलवार को से ऐसा करने से बजरंगबली प्रसन्न होते हैं। मंगलवार के दिन शाम के समय हनुमान मंदिर में जाकर शुद्ध घी का दीपक जलाएं और hanuman chalisa और बजरंग बाण का पाठ करें। इससे आपकी सारी समस्याएं जल्द दूर हो जाएंगी। मंगलवार की शाम को हनुमान जी को केवड़े का इत्र अथवा गुलाब की माला चढ़ाने से भी वो अपनी कृपा भक्तों पर बरसाते हैं। इसके अलावा शनि दोष से छुटकारा पाने के लिए भी मंगलवार का दिन सबसे उत्तम है। मंगलवार के दिन हनुमान मंदिर में जाकर बजरंग बली को सिंदूर और चमेली का तेल अर्पित करना चाहिए। ऐसा करने से हनुमान जी प्रसन्न होते हैं और जीवन से सारे कष्ट दूर होने का आशीर्वाद देते हैं। मंगलवार के दिन हनुमान यंत्र की स्थापना से भी बहुत लाभ मिलता है। आज के दिन अपने पूजा घर में इस यंत्र को स्थापित करें और हर दिन इसकी पूजा करें। इससे आपकी सारी मनोकामना पूरी होगी। मंगलवार के दिन इस तरह करें हनुमान जी की पूजा। अगर आप मंगलवार का व्रत रख रहे हैं तो कम से कम इक्कीस मंगलवार के व्रत जरूर रखें। व्रत वाले दिन सुबह जल्दी उठें और स्नान के बाद साफ कपड़े पहन लें।
इसके बाद पूजा स्थल की सफाई करें और एक चौकी में हनुमान जी की मूर्ति या प्रतिमा रख लें। हनुमान जी के सामने घी के तेल का दीपक जलाएं। हनुमान जी को फूलों की माला पहनाएं और उनके सामने चमेली का तेल रखें।